नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्तों आज का यह वीडियो आप शबी के लिए बहुत ज़्यादा महत्पुन और बहुत ज़्यादा खाश रहने वाली है इसलिए आप इस वीडियो को अकेले में देखें कि दोस्तों इस वीडियो में आप खबता खैसे मिलन जुम्सकेली को 이काति नहीं हो चेला हैं शुआ मेंजदेट नें स्विप Mir Inmist Ну जानाकार खानें दोस्तों आप को मचनिम्जन करें और शुरूँ से लेकर शुरूर देखिएगा ने दोस्तों उस्टों विद्विव में एकिजानों कोई के पिछले शमय उंतराव में और अभी जो आपकी शाथ घटनाई हो रही है और किषकी वज़ए से वह जानेवाली टी часто आनेवाले अब आपके शाथ कौन सी घटनाईं होने लिखेगा और यदि आप चनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथ बेल आइकन को प्रेश करके और पर श्लेट कर दें तो आए दोस्तों वीडियो को प्रारम करते हैं दोस्तों आप लोग अपने जिवनकाल में पिछले शमिंत्राल में हर मोशम को देखा है आपने हर मोशम को जहला भी है यहां पर हम आपको मोशम यानि शमय की बात कर रहे हैं दोस्तों मोशम का मतलब शमय है दोस्तों आपको बता दें कि आपने हर तरह के मोशम को देखा है हर शमय में हर परकार की पिस्तति और सिश्चपिसण को जहला भी है अपने जिरोन में अच्छा भी देखा है तो अपने जिरोन में बुरा भी zarиях देखा है तो करे चाहले जोन में अपने चाह sacrificed है वह अपने जिरोन में गन भी आपने देखा है दोस्वाण पिछले शम determGAN में आपने उम्मिद भी रखी है आपने अपने उम्मिद लगाई बेठे हैं कि आने वाला हमारा कल बहुत ये अच्छा होने वाले हैं आपने सोचा है कि आने वाले शुम में हमारी किशमत जरूर बदलेगी और आप अपने मन में ये सोचते रहते हैं दोस्तों आपको बता दें कि आपने पिछले शुमे द्राल में यह भी सोचे हैं कि आने वाले शुमे में हमें पहतरी परणाम जरूर देखने को मिलेंगे शाति आपको बता दें कि दुख में दर्द में चाहे आप कितनी भी तकलिफ में क्यों ना हो आपके चेहरे पर मुश्कुराट हमेशा बनी रहती है दोस्तों आप अपने दुखों को किशी के शात व्यक्त नहीं करते हैं या पिर कर भी नहीं पाते हैं दोस्तों आपको बता दें कि आपके मन में बहुत कुछ करने की इक्छाएं होती है, कुछ करने की कुछ बनने की अन्यक इक्छाएं एक तमयनाई ही रहती है, आपके मन में कुछ ऐसे भी तमना ही होती है कि आप अपने जियों में जो आपके मन पशंद चीज हैं आप उन्हें प्राप्त कर सकें आप उन्हें मन पशंद की चीजों को मन पशंद के कालियों को करें और जिस लेवल पर जाना चाहते हैं उसे प्रात करें लेकिन दोस्तों आप उश्में की मार और घर की महत पूँड जिम्यतारियों को देखते हुए पीचे अरजाते हैं या पिर कहें पर आपको उश्में की इश्री मार पड़ती है कि आप अपने अर्माणों को अपने अंदर ही ड़ालेते हैं शादे दोसों आपको बता दें कि आप जानते हैं आप जिस इस्तिति पर है जिस भी लेबल पर है जो भी कारी को अपने अचिव किया है वो आपकी मंजिल नहीं है आप बने जोन में अभी भी शंतुश नहीं है आपके बड़े शपने हैं आप बड़े उचायों पर जाना चा और आप जहाँ हैं वहाँ पर आप खुश नहीं हैं। लेकिन दोस्तों यहां बात भी बिल्कुर शाथ है कि आप लोगों ने कोशिश करने में कोई कसर ने छोड़ी। आप शे जितना हुश्ट चका आप जितना प्रयाष कर सकते थे आपने पुरा प्रयाष किया। पुरे हि भी आपके कुछ महत्मुन शपने हैं जो आज भी पूरे नहीं हुए आज भी अधूरे हैं और उनको प्राप्त करने की जो ललक है जो तमना है वो आपके अंदर अभी भी है इसके साथ ही दोस्तुम आपको बिता दें कि आप जिनके लिए महत्मुन कारी को छोड़कर उनके पिशाइथा करते हैं दिलोजान से उनकी हेल्प करते है आखिर वही आपको धोगादे देते हैं और जब आपको उनकी जरत पड़ती है तो दोस्तों पीट पीचे करके आगे चल देते हैं इसके साथ हम आपको बिता दी कि आपकी जो उनमें कुछ यसी भी गटनाई गटी दूरी है जो आपको सोचने पर मजबूर कर देती है और बहुत ही ज़्यादा दर्दना गटनाई भी गटी है यहां तक कि कभी-कभी आप अपने पूरु श्रमे को याद करके बहुत यह ज़्यादा दुखी हो जाते हैं कभी आप अकेले में बेटते हैं तो यह सोचते हैं कि आपकी उनमें जो आप प्रना चाहते थे जहां पर आप पह boca पुपशना चाहते थे वहां पर अभी भी पहुँच नहीं पाए हैं ऍपनी मंजील को प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं क्या हुआ कौन सी वज़ा है कौन सा कारण है जिससे आपको शपलता अभ अपने मंजिल तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। पहला कारण है दोखा. दोस्तों आप अपने जिवन में जिनके उपर वुश्वास करते हैं। उनकी शाता कर 501 बढ़ाते जिनको आप अपने शारी जानकारियां भी देते हैं वही लोग आपको दोखा भी देते हैं और आपको नुक्षान हो जाता है इसे के शाधिम आपको पिता दें कि दोस्तों आप कोई भी कारी करते हैं तो उसमें जल्दबाजी और उतावले से कारी करते हैं उसके कारण भी आप अपने मलजिल को प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं और आपके जियोन में खराप प्रितिती का निर्मान हो रहा है लेकिन दोस्तों मैं आपको बिता दे कि जो बीत गया शोब बीत गया अब उश पर आग को विचार करने की जरत नहीं है उशे तो आप ठीक नहीं कर सकते लेकिन एक बात तो सच है कि बितावश्य में आपको बहुत कुछ शिखा गया है और अपने जरूर कुछ अच्छा नु कौन बीच में रहकर अच्छे बातें करते हैं और पीट पीचे कौन बुराया करते हैं अब आपको श्वी परकार की सिख को लेने के बावजूद जियोन में आगे बढ़ने की जरते हैं और आप आगे जानते हैं आपको केश्य परिणाम देखने को मिलेंगे तो दोस्तों आपको बता दें कि यश्मे वावदी में आपकी प्रिश्यानियों कंत होगा आपको श्रम मशुष होगा कि आपने पिछले सिमेट जो भी गावाया है वह यश्में आपको मिल रहा है दोस्तों आपका पूरा वक्त अब धीरे धीरे श्माप्त हो रहा है और आपकी जोन की शारी प्रिश्यानियों धीरे धीरे दूर होते वे इस महिने में आपको नजराने वाले हैं दोस्तों यश्मे कोई भूमे शमंदी घरित परोफ्त का काम शंपन हो शकता है धर्मकर्म शमंदी कारियों में भी आपकी विसे से समय रूची रहेंगी तथा आपका निश्वार अधनी को लेकर बाद करें तो दोस्तों यश्मे आएके शाथ साथ खर्चे भी बढ़ेंगे अपनी फिजल कर्ची पर आपको यश्मे अंकुष लगाना चाहिए दोस्तों कि खास प्यक्ति के दौरा ही आपको कुछ नौक्षान यश्मे हो शकते हैं तो दोस्तों यश्मे बैतर होगा कि भारी शंपरकों से आपको दूरी रखना चाहिए दोस्तों प्रिस्ति को कुरोध के बजाए शांती पुन तरिकेशे निम्टाएं तो आपके लिए ज्यादा कुछ लिए रहेगा और इसको प्रान दोस्तों यश्मे आपको बता दें कि किसी के भी शाथ मिल करने की आप कोöstर करें यह आपके लिए बैतर होंगी दोस्तों यदि आप नया घर छेदिना चाहते हैं या फिर नए घर को सिफ्ट करना चाहतें तो दोस्तों इन बातों में देरी होसकती है यश्मे आपको धैरी रखने की आव наход si Wiki होंगी कि दोस्तों आपकी योगतावे फिर छमता खूल कर लोगों के शामने जाहर होने वाली है दोस्तों विद्यारतियों को केर्या शमंदी किसी शमष्या का स्मधान भी यश्म मिलेगा आप अपनी किसी कमजोरी पर भी जय भी यश्मी हाशिल करणेवाले हैं दोस्तों परंतु आलश हो अपिर ज्यादा बोज मस्ती के शमय समय को यह में वश्ट ना करें यह आपके लिए वैतर होंगी क्योंकि दोस्तों यह में आप जो है अपनी शमताओं का भरपूर उपियों करने का शमय होगा तो दोस्तों यह में को बिल्कुल ना गवाएं और अपने कारियों के प कान दोस्तों यह में आपके लिए उसे मूंगे आपको बता दें कि दोस्तों यदि आप काम नए तरिके से शुरू करना चाहते हैं तो उस्षे शमतित निरले लेने के लिए आपको अधिक वक्त यह में लग शकता है परिवार के किसी व्यक्ति के शाथ मद्वेद होने के व आनो होगा